हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं प्रमोद राव और आप देख रहे हैं Bahujan Live. दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोग जानेंगे बौद्ध धर्म के अनुसार शादी विवाह कैसे करें, या दूसरे मायने में कहें तो ब्राह्मणों के बगैर शादी विवाह कैसे करें। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस भोले भाले बहुजन समाज की दशा और दिशा को बदलने के लिए बहुजन महापुरुषों ने अपने जीवन की आहुति दे दी। अपना पूरा जीवन बहुजन मिशन के नाम, SC ST OBC समाज के नाम समर्पित कर दिया। लेकिन आज भी समाज में जो परिवर्तन चाहिए वह परिवर्तन नहीं हो पाया है। जो सपना हमारे बहुजन महापुरुषों ने देखा था वह पूरा तो नहीं हो सका है, लेकिन हमारा यह बहुजन समाज SC ST OBC मूल निवासी समाज धीरे धीरे परिवर्तित हो रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले ब्राह्मणों के बिना शादी की शुरुआत महात्मा ज्योतिबा राव फूले जी ने किया था और उन्होंने कहा था कि हमारे शादी संस्कारों में ब्राह्मणों की क्या जरूरत है, ब्राह्मण के बगैर भी हम अपने शादी संस्कार को कर सकते हैं। और उन्होंने इसके लिए विशेष मिशन चला करके जगह जगह पे बिना ब्राह्मणों के शादी करवाना शुरू करा दिया था। साथियों, पूरी दुनिया में चुनने की व्यवस्था है, लेकिन भारत में ब्राह्मणवादी व्यवस्था के तहत छींटने की व्यवस्था है। जब शादी और विवाह की शुरुआत होती है, जब दूल्हा पालकी में या गाड़ी में बैठता है तो चावल छींटने की परंपरा है। दोस्तों, उस चावल के छींटने से क्या लाभ है? उससे सिर्फ नुकसान ही नुकसान है। दोस्तों, हम मान लेते हैं कि एक शादी में 1 किलो चावल छींटा जाता है, उसी हिसाब से प्रत्येक दिन अगर भारत में 10,000 शादी होती होगी तो 10,000 किलो चावल यूं ही फेंक दिया जाता है, जो कि बहुत बड़ा नुकसान है। और भारत जैसे जनसंख्या के हिसाब से बड़े देश में प्रत्येक दिन सिर्फ 10,000 शादियां होती होंगी, ऐसा नहीं है, इससे ज्यादा शादियां होती होंगी। और हर व्यक्ति के घर सिर्फ 1 किलो चावल नहीं फेंका जाता होगा, न जाने कितने किलो चावल फेंक दिए जाते हैं। तो इससे सिर्फ नुकसान ही नुकसान है, जो ब्राह्मणवाद की देन है। साथियों, बहुजन महापुरुषों ने हमारे समाज को, सामाजिक व्यवस्था को बदलने के लिए पूरा प्रयास किया, समझाने का पूरा प्रयास किया कि ब्राह्मणों को छोड़ करके हम अपना रीति रिवाज अपने हिसाब से कर सकते हैं, मानवतावादी व्यवस्था के तहत कर सकते हैं। लेकिन हमारे बहुजन समाज के आज भी 90% लोग मनुवाद और ब्राह्मणवादी व्यवस्था के तहत शादियां करते हैं।
अगर आप ब्राह्मणवाद और manuwadi व्यवस्था के इतने ही पोषक हैं तो manuwadi व्यवस्था के रीति रिवाजों को पूरा समझ लीजिए। आधा देवकुर आधा भरसाएं करने की जरूरत नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि मनुस्मृति व्यवस्था के अनुसार जितनी भी शूद्र लड़कियों की शादियां होती थीं, सभी लड़कियों को शादी के बाद ब्राह्मणों के घर जा करके 3 दिन शारीरिक शुद्धिकरण के लिए शारीरिक सेवा देना पड़ता था। उसके बाद उसकी शादी शुद्ध हो पाती थी, तब जाकर के लड़की लड़के के घर जाती थी। अगर आप इतने ही ब्राह्मणवादी व्यवस्था के पोषक हैं तो आपको ब्राह्मणवादी व्यवस्था के सभी रीति रिवाजों को मानना चाहिए, क्योंकि मनुस्मृति की व्यवस्था में कोई संशोधन नहीं हुआ है। भारतीय संविधान में आए दिन अगर कुछ कमियां होती हैं तो उसको संशोधित कर दिया जाता है, लेकिन आज तक मनुस्मृति व्यवस्था, ब्राह्मणवादी व्यवस्था, वेदों में एक भी संशोधन नहीं किया गया है। साथियों, मैं आज की वीडियो में ब्राह्मणवादी जैसे घिनौने व्यवस्था के बारे में बात करने नहीं आया हूं, लेकिन आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से आगाह करना चाहता हूं कि इस तरह की घिनौनी व्यवस्था, जो व्यवस्था मानव को मानव न समझती हो, जिस व्यवस्था के तहत व्यक्ति उच्च और नीच है, जिस व्यवस्था के तहत लड़कियों को दान कर दिया जाता है, यानी कि कन्यादान कर दिया जाता है, उस तरह की व्यवस्था को लात मार देना चाहिए। और मानवतावादी व्यवस्था जिसको कि tathagat बुद्ध ने दिया, tathagat बुद्ध ने धर्म नहीं दिया है, धम्म दिया है, जीवन जीने का रास्ता दिया है। उन्होंने विज्ञान और तर्क की कसौटी पे कस करके, तार्किक होकर के किसी बात को मानने या न मानने के लिए आपको स्वतंत्र किया है, जिसको परम पूज्य बाबा साहब ambedkar ने 14 अक्टूबर 1956 ईस्वी को अपनाया था। तो दोस्तों, आइए जान लेते हैं कि हम लोगों को बौद्धिक रीति रिवाज से किस प्रकार शादी करनी चाहिए। साथियों, सबसे पहले अगर आपके आसपास कोई बौद्ध भिक्षु रहते हों, कोई बौद्ध धर्म के उपासक रहते हों, उनको आप आमंत्रित कर दीजिए। वह उन सारी व्यवस्थाओं को जो बौद्ध धर्म के हिसाब से अनुसरण और आचरण में लाया जाता है, उसके तहत आपके शादी को संपन्न करा देंगे। साथियों, अगर आपके आसपास कोई बौद्ध भिक्षु नहीं रहते हैं तो निश्चित रूप से कोई न कोई बौद्ध अनुयायी रहते होंगे जो परम पूज्य बाबा साहब ambedkar का मिशन चलाते होंगे, वह भी आपके शादी संस्कारों को संपन्न करा सकते हैं। साथियों, कार्यक्रम की शुरुआत में सबसे पहले आपको tathagat बुद्ध की एक तस्वीर मंगा लेनी है, परम पूज्य बाबा साहब ambedkar की तस्वीर मंगा लेनी है। कम से कम इन दो महापुरुषों की तस्वीर को आप मंगा लीजिएगा। अगर और महापुरुषों की तस्वीर आप मंगा सकते हैं तो अच्छी बात होगी, अगर नहीं उपलब्ध हो पाती है तो इन दो महापुरुषों की तस्वीर को आप जरूर मंगा लें। tathagat बुद्ध की तस्वीर आप इसलिए मंगाएंगे क्योंकि उन्हीं के द्वारा दिए गए धम्म के माध्यम से आपको शादी विवाह का अनुसरण और आचरण करना है। और दूसरी तस्वीर परम पूज्य बाबा साहब ambedkar की इसलिए आप मंगाएंगे क्योंकि इन्हीं के माध्यम से, परम पूज्य बाबा साहब ambedkar के माध्यम से ही आपको वो सारे अधिकार मिले हैं कि आप स्वतंत्र हैं और अपने शादी विवाह या अन्य किसी कार्यक्रम को सामाजिक और सार्वजनिक रूप से कर पा रहे हैं। तो इसलिए इन दो महापुरुषों की तस्वीर आपको मंगाना बहुत ही जरूरी होगा।
साथ ही आपको भारतीय संविधान को मंगा लेना चाहिए, क्योंकि भारतीय संविधान ही है जिसने आपको वो सारे अधिकार दिए हैं कि आज आप मानव कहलाने लायक हुए हैं। अगर आपके पास संविधान उपलब्ध नहीं है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दिया हूं, वहां से आप भारतीय संविधान को अपने घर पर मंगा सकते हैं। यह दो चीज मंगाने के बाद, फोटो और भारतीय संविधान मंगाने के बाद आपको फूल और माला की व्यवस्था कर लेनी है, 6 मोमबत्तियों की व्यवस्था कर लेनी है। और जब शादी की शुरुआत आप करने जाएंगे उस समय लड़का और लड़की यानी दूल्हा और दुल्हन से एक एक कैंडल को जलवा लीजिएगा। साथ ही एक लड़के के पिता से और एक लड़की के पिता से, दोनों गार्जियन से एक एक कैंडल को जलवा लीजिएगा। और एक कैंडल को जो दोनों पक्षों के रिश्ते को आपस में जुड़वाए हैं, जिसको हम लोग पूर्वांचल में अगुआ कहते हैं, मीडिएटर कहते हैं, जो दोनों पक्षों का रिश्ता जुड़वाते हैं, उनको भी बुला करके एक कैंडल जलवा लेना चाहिए। साथ ही जितने भी लोग वहां उपस्थित हों सभी से परम पूज्य बाबा साहब ambedkar और tathagat गौतम बुद्ध की तस्वीरों पर पुष्प अर्पित करवा करके श्रद्धा सुमन अर्पित कर देनी चाहिए। उसके बाद आपको पंचशील और त्रिशरण का पाठ करना चाहिए। अगर आपको पंचशील और त्रिशरण याद नहीं है तो आपको इंटरनेट से डाउनलोड करके उसको पढ़ लेना चाहिए या उसकी एक कॉपी को प्रिंट करा करके आप अपने पास रख लीजिए। उसी को जब आप पढ़ेंगे तो सामने की जनता दोहराएगी और tathagat बुद्ध का वंदना हो जाएगा। यह सभी कार्यक्रम हो जाने के बाद जो सबसे मुख्य होता है, जो शादी की प्रतिज्ञा लेनी होती है, जिसको लड़का लड़की साथ ही गार्जियन प्रतिज्ञा लेते हैं, वह प्रतिज्ञा आप पहले से तैयार करके रखेंगे और वह प्रतिज्ञा बारी बारी से चारों लोगों को दिलवानी पड़ेगी। सबसे पहली प्रतिज्ञा लड़की के पिता से परमिशन मांगी जाएगी कि क्या आप अपनी पुत्री की शादी फलाना लड़के से, फलाने जगह इसका घर है, इसको क्या इजाजत देते हैं शादी करने के लिए। जब पिता की प्रतिज्ञा, जब पिता की परमिशन मिल जाए तब जा करके लड़की से परमिशन लेनी चाहिए कि फला व्यक्ति से आपकी शादी हो रही है, आप क्या स्वीकार करती हैं। आपको सदैव इनके साथ अपना पूरा जीवन व्यतीत करना होगा। आप बौद्ध धर्म के रीति रिवाजों को हमेशा पालन करेंगी और अपने पति के साथ जीवन भर उनके सुख और दुख में साथ देने का वादा करिए। जब लड़की प्रतिज्ञा ले लेगी उसके बाद आप लड़के के पिता से यानी वर पक्ष से परमिशन लेंगे कि आप अपने पुत्र को इस लड़की से शादी करने की इजाजत देते हैं। जब लड़के का पिता लड़के को इजाजत दे देगा उसके बाद आप लड़के से प्रतिज्ञा दिलवाएंगे कि आप इस लड़की से शादी कर रहे हैं और इसके साथ पूरा जीवन व्यतीत करेंगे, इसके सुख दुख में जीवन भर साथ निभाना होगा। आप एक अच्छे जीवन साथी की तरह अपने जीवन संगिनी का पूरा जीवन साथ देंगे। जब चारों लोग शपथ ले लेंगे उसके बाद लड़के के पिता और लड़की के पिता दोनों को मिला करके, जिसको गांव पे समधो कहा जाता है, उसको कराना होता है। उसके बाद बौद्ध धर्म से शादी संपन्न हो जाती है।
तो साथियों, आज की यह जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को भी दबा दीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।